स्वागत है आप सबका बांग्लादेश टूर ऑफ इंडिया के अंदर। ये तीसरा और अंतिम टी ट्वेंटी I match है जो एब्सोल्यूट डेड रबर रहने वाला है, क्योंकि इस मैच से कोई खास फर्क पड़ेगा नहीं श्रृंखला के ऊपर, क्योंकि टीम इंडिया ने इस सीरीज को दो जीरो से अपने नाम कर लिया। तो दोनों टीम्स यहाँ पर औपचारिकता पूरा करने के लिए इस मैच में खेलेगी और बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करेगी। टीम इंडिया तो वैसे पिछले मैच में बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करके आ रही है, जहां पर उन्होंने सात आठ बॉलर से बॉलिंग करा ली थी, रियान पराग आके दो डाल जाते हैं। तो ऐसी बहुत सी चीज़ें होंगी इस मैच के अंदर। तो स्मॉल लीग खेलने के लिए मैच बिल्कुल भी बढ़िया नहीं है। तो स्टार्टिंग में आपको बता दूं, अगर ये आप मैच खेल रहे हो फैंटेसी के अंदर, ग्रैंड लीग टारगेट करो और मिनी जीएल खेलो जो पच्चीस मेंबर की होती है, पचास मेंबर्स की लीग होती है, तो आपको मज़ा आएगा। क्योंकि जो आपके हार्ड अर्न मनी है, जो आपने बड़ी मुश्किल से पैसे कमाया है, उनको आप डायरेक्टली किस्मत के ऊपर नहीं छोड़ सकते, क्योंकि इस मैच में बहुत सी चीज़ें किस्मत के ऊपर रहने वाली है। अगर यह मैच सीरीज़ लेवल हो जाती ना, वन वन हो जाता, तो यह मैच एकदम प्रॉपर देखने को मिलता है। इसमें जो इंपॉर्टेंट बॉलर्स वो डाल रहे होते हैं। पिछले मैच में हरदीप सिंह ने तीन ओवर डाला था, आपने देखा हो तो, ये आमतौर पर नहीं होता है। तो सारी चीज़ें क्लियर एंड आउट है, इस मैच में क्या करना है क्या नहीं करना। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। Rajiv Gandhi international stadium Hyderabad के ऊपर मैच है और मैच टाइमिंग शाम के सात बजे रहने वाली है। तो सबसे पहले पिछले मैच की समरी देखते हैं हुआ क्या था। इंडिया आती है और टॉस वैसे जीता था बांग्लादेश ने, मेरे समझ के बाहर थे इन्होंने क्यों पहले गेंदबाजी का फैसला किया, क्योंकि यहाँ पर आईपीएल में पांच मैचेस हुए थे, दिल्ली में पांचों बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीते गए थे। दो सौ बाईस का टारगेट बनाया, पूरा टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो गया था टीम इंडिया का, कोई नहीं चला था, तो भी टीम इंडिया दो सौ बाईस तक पहुंच गई। उसमें नीतीश कुमार रेड्डी का बहुत बड़ा योगदान था। मात्र इक्कीस साल का लड़का है जो आता है, चौहत्तर रन की पारी खेलता है चौंतीस गेंदों में, जीवनदान जरूर मिला था। रिंकू सिंह तिरपन, हार्दिक पांड्या ने बत्तीस बनाया, रियान पराग ने पंद्रह किया छह गेंदों में। रिशाद हुसैन ने लास्ट ओवर में आके तीन फ्री भी विकेट्स निकाले पचपन रन देके। टस्किन भाई ये जो बॉलर है ना, ये खरा सोना बनता जा रहा है धीरे धीरे। इवन जो लखनऊ की टीम थी इस साल आईपीएल में ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में जो आईपीएल हो रहा था, वहाँ पर उन्होंने कोशिश करी थी लखनऊ की टीम ने इनको अपने स्क्वाड के अंदर बुलाने की, but BCB Bangladesh cricket board ने मना कर दिया था। मुस्ताफिजुर दो, तंजीम हसन शाकिब को भी दो विकेट मिले। बांग्लादेश आती है चेस करने, मात्र एक सौ पैंतीस रन बना पाई। महमूदुल्लाह एक स्लो पारी खेल पाए क्योंकि किसी ने साथ नहीं दिया, इकतालीस रन किया। इमोन ने सोलह बनाए थे, मेहदी हसन मिराज सोलह, लिटन दास चौदह। चक्रवर्ती क्या यादगार इनका कमबैक रहा है, दो विकेट निकाले, नीतीश को दो विकेट मिले और तेईस रन दिए मात्र। सुंदर को एक, इन्होंने पता नहीं क्या गलती करी थी, इनको एक ओवर के अंदर चार रन देने के बावजूद भी, एक विकेट निकालने के बावजूद भी दूसरा ओवर नहीं दिया गया। अभिषेक शर्मा दो ओवर डालते हैं दस रन देके और एक विकेट निकाला उन्होंने। तो देखते हैं इस मैच में क्या होता है। पूरा सीरीज़ का लेखा जोखा है। पहला मैच इंडिया ने सात विकेट से जीता, दूसरा मैच छियासी रन से जीता। ये मैच पता नहीं कितने रन से इंडिया जीतेगी।
हैदराबाद में मैच है, सेम ऐसी कंडीशंस होगी जैसी हम एक्सपेक्ट करते हैं। तो इस वीडियो में बहुत से पॉइंट्स है डिस्कस करने लायक, मजा आएगा आपको पूरे वीडियो के अंदर बने रहना। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन इसलिए कर लो, साढ़े छः बजे टॉस होता है, छः बज के पंद्रह से बीस मिनट के आसपास PITCH REPORT आ जाती है। जैसे मैंने लास्ट मैच में भी आपको PITCH REPORT दी थी कि बेल्टर ऑफ ए विकेट है, इस गेम में भी बिना पिच देखे मैं कह सकता हूँ बेल्टर ऑफ ए विकेट ही होगा, बट यहाँ पे स्पिनर्स प्ले के अंदर आता है हैदराबाद में। ऐसा क्यों है थोड़ी देर में बताऊंगा। एंड, uh, PITCH REPORT देखते हैं। तो राजीव गांधी स्टेडियम के ऊपर मैच हैदराबाद में, जहाँ पर 19 मई को डे गेम हुआ था S R H versus Punjab का, जिसमें 214 बना था और टारगेट चेस हो गया था 19.1 ओवर्स में, 5 बॉल रहते, 165 बना टारगेट, यहाँ चेस हो गया 9.4 ओवर्स में। भाई साहब क्या मैच था ये, ये लखनऊ वर्सेस हैदराबाद का मैच था जिसमें 10 ओवर के अंदर सोचो 167 बन गया और टारगेट चेस। ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा ने आतिश पारी खेली थी वहाँ, 201 बना और सामने टीम 200 बना भाई, 206 बना, 171, 165, सामने वाली टीम चेस कर गई 18.1 ओवर्स में, 277 बना। ये मुंबई इंडियंस का मैच था, अ, जो था ये वाला, जिसमें 278 बनाए थे हैदराबाद ने, मुंबई 246 बना पाई थी उस मैच में। तो टीम इंडिया इस के ऊपर 2 मैचेस खेल चुकी है आज तक, दोनों जीती है। बांग्लादेश पहली बार खेलेगी और इस आईपीएल में यहाँ पे 6 मैचेस हुए थे, 3 मैच बैटिंग फर्स्ट, 3 मैचेस चेस हुए थे, प्रति ओवर 10 के आसपास रन बनते हैं। और जो लास्ट मैच था एस आर एच पंजाब का, 6 विकेट पेस, 2 विकेट स्पिन ने निकाला था लास्ट मैच में, तो ज़्यादा विकेट नहीं गिर रहे थे स्वानी के ऊपर। आप खुद सोचो 6 मैचेस में पेसर्स ने 39 विकेट निकाले, पहली पारी में 21, दूसरी पारी में 18, राइट आर्म पेसर 25, लेफ्ट आर्म पेसर 14, स्पिनर्स ने मात्र 14 विकेट निकाले, पहली पारी में 4 और दूसरी पारी के अंदर 10, जिसमें से ऑफ स्पिनर्स का 4 विकेट था, लेग स्पिनर्स ने 5 निकाला था और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स के 5 विकेट रहे। और जो पिच थी लास्ट मैच में जो खेला गया था 19 मई को बिटवीन पंजाब एंड हैदराबाद, तो पिच यहाँ पर इस तरह से दिखी थी, 66 66 स्क्वायर, सामने 78। दिल्ली से थोड़ी बड़ी बाउंड्री है, अ, बस आपको इतना ध्यान रखना है, बट विकेट एकदम फ्लैट होता है, मोज़ेक टाइप पिच होती है ये। ये देखो आप, ये वही पिच है जहाँ पर भाई साहब ट्रेविस हेड और क्या नाम था उसका, अभिषेक शर्मा, उन्होंने कुछ अलग ही किया था उस मैच में। यार वो मैच नहीं था, कुछ और ही था, मेरे भाई ने उसको अलग ही नाम दिया था जब मैं लखनऊ में मैच देख रहा था बैठ के। 63 66 स्क्वायर, सामने 76 मीटर्स, तो ये भी स्टेडियम के डायमेंशंस रहते हैं अलग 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 पिच के हिसाब से अलग अलग डायमेंशंस होते हैं। ये S R H versus R R वाली पिच जिसका डायमेंशन 64 61, सामने 73, एंड मोस्टली ऐसे डायमेंशंस होंगे, एक भी डिस्टेंस, एक ही मैच होता है इंटरनेशनल में साल में एक आध दो बार, तो उसमें भी यार बेस्ट पिच यूज़ करी जाती है। सिंपल सी बात है, बल्ले इतने बढ़िया हो गए हैं, रन बनते ही हैं, कुछ भी हो जाए, बॉलर कहीं नहीं जा सकता।
ये वो मफाका वाला डेब्यू वाली पिच है S R H versus M I, जिसके अंदर 277 ऐसे कुछ बना था। और ये देखो बेंगलोर, चेन्नई, हैदराबाद, मुलानपुर, हैदराबाद। हैदराबाद के ऊपर करीबन 1.8 डिग्री के आसपास स्पिन देखने को मिला था आईपीएल में। ये स्टेडियम का व्यू पूरा, one of the smartest city. तो कैसे लगी PITCH REPORT कमेंट करके बताना मेरे को। चैनल पे नहीं हो सब्सक्राइब कर लो, बट जो वेदर फोकास है ना भाई साहब वो सब्सक्राइब शायद ना करने दे। तो आप देखो क्या हाल है यहाँ पे। सैटरडे के दिन मैच है और शावर्स है पूरे दिन। शाम को बस थोड़ा वेदर क्लियर हो जाएगा फर्स्ट इनिंग्स तक, सेकंड इनिंग्स तक भी क्लियर हो जाएगा। सेकंड इनिंग्स में वही है कि 15-16 ओवर के आसपास बारिश आ सकती है, बट दुआ करते हो यार ना आए बारिश। <clears throat> दोनों टीम्स ने 15 मैच खेले, 14 इंडिया जीती है, एक बांग्लादेश जीती है, जो जीती थी दिल्ली में ही 2019 में। अभिषेक ओपन करेंगे, जो होम या लोकल बॉय भी आप कह सकते हैं because of the IPL team, SRH के लिए खेलते हैं। संजू सैमसन, सूर्या दादा, नीतीश कुमार रेड्डी, ये भी लोकल है यार, यहाँ साइन लगाना भूल गया मैं। फिर आएंगे हार्दिक पांड्या, रियान पराग, रिंकू सिंह, सुंदर, ये भी एस आर एच के लिए खेल चुके हैं। चक्रवर्ती, अर्शदीप सिंह, मयंक यादव आपको दिख जाएंगे। और यहाँ से तिलक वर्मा तो खैर यहाँ का लोकल क्रिकेटर है, जन्मा हुआ यहीं का, हैदराबाद का। एंड ये टीम इंडिया के सारे स्टैट्स आप देख सकते हैं, थोड़ी देर में आएंगे। ये हैं टीम इंडिया के स्टैट्स, बैटिंग वाले या बॉलिंग वाले, बट उससे पहले हम देखते हैं बांग्लादेश की लाइनअप। बहुत सारे चेंजेस होंगे यार, देखना है। बिश्नोई को खिला लिया जाएगा, चक्रवर्ती को बैठा दिया जाएगा, तिलक वर्मा, हर्षित राणा को डेब्यू कराया जा सकता है, जितेश शर्मा है, परवेज इमाम आपको दिखेंगे शायद ओपन करते हुए, तानजीद हसन भी आ सकते हैं, लिटन दास, नजमुल कप्तान है, तौहीद हृदय फ्लॉप है सीरीज में, महमूदुल्लाह जिन जिनका अंतिम मैच होगा, रिटायरमेंट होने वाला है, जाकिर अली, मेहदी हसन मिराज, रिशाद हुसैन, तानजीम हसन, टस्किन, मुस्तफिजुर आपको दिख जाएंगे। अब देखें Sanju Samson again this team दो मैचेस खेल चुका है, अड़तीस I mean उनचालीस रन है अगेंस्ट बांग्लादेश। बैटिंग फर्स्ट दस से इसके ऊपर उनतीस है, वेन्यू के ऊपर सात मैचेस में टू एट्टी सेवन रन है, सत्तावन की औसत है और दो कैच एक स्टंपिंग इस वेन्यू के ऊपर आमतौर पर बहुत अच्छा खेलते हैं। इनका शतक भी है फोर्टी नाइन, एक सौ दो नाबाद, पचपन चेस पे पाँच, चौंतीस नाबाद, बयालीस ज़ीरो। ये वेन्यू से बेहतरीन इनको चांस नहीं मिलेगा अपने आप को प्रूव करने का, क्योंकि वहाँ पे ऋतुराज गायकवाड़ बैठे हुए हैं जो आइडियली मेरे हिसाब से डिजर्व करते हैं ग्यारह में आना और ओपन करना ही, क्योंकि वो प्लेयर ने रन बनाए थे जिम्बाब्वे में जाके, हर नंबर के ऊपर उसने रन बनाए। तो संजू सैमसन मेरे इवन मतलब one of the favourite players में से रहे, बट आप कब तक एक प्लेयर को बैक करोगे? तो ये लास्ट चांस है, it's a Very important game for Sanju Samson and देखते हैं क्या ट्रेंड करता है जस्टिस फॉर संजू सैमसन या नहीं। अभिषेक शर्मा <clears throat> दो मैचेस में इकतीस रन है, पंद्रह बैटिंग पर सोलह पे रन आउट में चेस पे, और लप्पे मारने आते हैं, इनका वही काम है, विकेट गिरे सामने कोई फ़र्क नहीं पड़ता इनको, हार्ड बंदा एकदम। चौदह मैचेस में तीन सौ चौबीस रन है, यहाँ पे चेस पे बहुत बुरा मारता है, पिछली तीन इनिंग्स चेस के ऊपर चार बोल लो, सैंतीस इकतीस पिचहत्तर नब्बे छियासठ, और बैटिंग फर्स्ट पाँच नाबाद सात ग्यारह तिरसठ बारह इस तरह से रहा। सूर्या भी हेड टू हेड के अंदर कुछ खास नहीं कर पाए अभी तक, दो मैचेस के अंदर एक में उनतीस एक में आठ। ओवरऑल हेड टू हेड चार मैचेस में तिहत्तर रन, तीस छः आठ चेस पे उनतीस। वेन्यू के ऊपर तेरह मैचेस खेल चुका है, छत्तीस की औसत है, डेढ़ सौ के आसपास स्ट्राइक रेट, दो सौ उन्नीस रन। बैटिंग फर्स्ट सत्रह अट्ठाईस सात पंद्रह सात, चेस के ऊपर उन्नीस चौदह नाबाद तैंतालीस नाबाद फिर उनहत्तर है। चेस पे अच्छे नंबर्स हैं। नीतीश भाई दो मैचेस में नब्बे रन दो विकेट हैं, बैटिंग फर्स्ट चौहत्तर प्लस दो विकेट, चेस पे सोलह नाबाद जीरो विकेट। और वेन्यू के ऊपर छः मैचेस खेल चुका है, एक सौ चालीस रन है, <clears throat> छिहत्तर नाबाद बैटिंग फर्स्ट, चेस पे चौदह नाबाद तेरह सैंतीस। सुपरस्टार इन मेकिंग, आगे चलता है। मेड सुपरस्टार सात मैचेस में वन सेवेंटी टू रन सात विकेट, अपने स्टैंडर्ड्स बहुत अच्छे सेट करते हैं, चाहे बैटिंग हो चाहे बॉलिंग हो फील्डिंग हो, हर जगह अपने आप को एक अव्वल दर्जे की श्रेणी के अंदर रखता है क्रिकेटर। वेन्यू के ऊपर आठ मैच एक सौ छः रन, दो पंद्रह दस चौदह सोलह, चेस पे पच्चीस नाबाद चौबीस, एक विकेट। और वो मेरे को छः सात महीने पहले की बात याद आती है, आईपीएल में कितना बुरा ट्रोल हुआ था भाई साहब, मतलब बूइंग हो रही थी स्टेडियम में, और अब सब हार्दिक हार्दिक चिल्ला रहे हैं। वही ना समय समय की बात, आप वहाँ पे हार्दिक ओवर रिएक्शन कर सकते थे, बट वो शांति से वहाँ बैठा रहा, उसको पता था, खड़ा रहा फील्ड के ऊपर कि समय पलटेगा, पलटा समय, हार्दिक भी पलटा। अब ऐसा दोहरा भाई, with the bat with the ball with the field. Riyan Parag दो मैचेस में पंद्रह रन एक विकेट है, <clears throat> वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में एट्टी फोर रन, सात बैटिंग फर्स्ट सतहत्तर चेस के ऊपर है। इनको भी शायद बैटिंग ऑर्डर में ऊपर भेज दिया जाए पराग को, और रिंकू तो खैर ऊपर लास्ट मैच में आ ही गए थे हार्दिक के ऊपर। दो मैचेस में तिरपन रन है, एक ही बार बैटिंग आई, फिफ्टी की इसने। वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में छिहत्तर है, तीस और फोर्टी सिक्स। सुंदर का सात मैच में सात विकेट है एटीट्यूड में, बॉलिंग फर्स्ट चार में तीन, बॉलिंग सेकंड चार में चार। इस गेम में शायद पूरे चार ओवर डाल सकता है। वेन्यू के ऊपर सात मैचेस में चार विकेट एंड बॉलिंग के अंदर फर्स्ट छः मैचेस में यहाँ चार विकेट आएगा, अभी जस्ट मैंने चेक किया। और बॉलिंग सेकंड के अंदर एक मैच में जीरो विकेट है, पांच बार विकेटलेस गया इस वेन्यू के ऊपर। देखते हैं क्या कर पाते हैं। पाजी का चार मैचेस में आठ विकेट है, तगड़े गेंदबाज है हमारे पापे। वेन्यू के ऊपर तीन मैचेस में चार विकेट है, अद्भुत क्रिकेटर है भाई साहब ये। मयंक यादव दो में दो विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट बॉलिंग सेकंड। इस गेम में बाहर करके हर्षित राणा को लाया जा सकता है। चक्रवर्ती का दो मैचेस में पाँच, इनको बाहर करके विष्णु आ सकते हैं, तो जो भी आए टीम में रख लो। तिलक वर्मा दो मैचेस में एक सौ एक रन है, इस वेन्यू के ऊपर सैंतीस, बैटिंग फर्स्ट चौंसठ चेस पे, एकदम प्रॉपर लोकल प्लेयर है हैदराबाद का ये।
हर्षित राणा इस वेन्यू पे एक विकेट निकाल चुका बॉल सेकंड करते हुए। बिश्नोई दो मैचेस खेला, दोनों में पिटा है, zero wicket ball first, zero wicket ball second है। जीतू भाई के दो मैचेस में छत्तीस रन, डेढ़ सौ का स्ट्राइक रेट है। तो पिछले गेम में क्या होता, हार्दिक ने बॉल नहीं पकड़ी थी, अर्शदीप सिंह ने पहला, तीसरा, उन्नीसवां डाला, नीतीश ने दूसरा, चौथा, अठारहवां, बीसवां, सुंदर ने पांचवा, चक्रवर्ती का आठवां, छठवां, चौदहवां, सोलहवां, अभिषेक का सातवां, नौवां, मयंक का दसवां, बारहवां, पंद्रहवां, सत्रहवां, पराग का ग्यारहवां और तेरहवां ओवर था, जिसमें उन्होंने मेहदी हसन मिराज का आउट किया था। ये बांग्लादेश प्लेयर्स के टी ट्वेंटी I numbers है विद द बैट, ये विद द बॉल। अब स्टैट्स देखते हैं। परवेज हुसैन इमोन दो मैचेस में चौबीस रन है, आठ बैटिंग फर्स्ट चेस पे सोलह। लिटन दास का दस मैचेस में वन एटी एट रन है, बैटिंग फर्स्ट चौंतीस, ग्यारह, उनतीस, चार, चेस पे सात, सात, नौ, साठ, तेरह, चौदह। आउट ऑफ फॉर्म है, देखते हैं अगर चक्रवर्ती नहीं खेलते तो लिटन दास के पास चांस है स्कोर करने का। नजमुल का चार मैचेस में निन्यानवे रन है, सत्ताईस बैटिंग फर्स्ट, इक्कीस, चालीस, ग्यारह चेस के ऊपर आए हैं। तो वह हृदय का तीन मैच में अठारह, बहुत बेहतर प्लेयर है but not in this series. Batting first बारह, चेस पे चार दो। महमूदुल्लाह का चौदह मैचेस में दो सौ चालीस रन है, बहुत ही काम कंपोज दिखे हैं जब भी ये खेलते हैं। दो विकेट है, सिक्स पॉइंट सिक्स की इकोनॉमी है। And with the bat last game होगा इनका फील्ड के ऊपर, एक फेयरवेल होगा इनके लिए। देखते हैं किस तरह से साइन ऑफ करते हैं। एंड uh, बहुत बढ़िया क्रिकेटर है, मेरे को अभी भी याद आता है इनकी टेस्ट के अंदर शायद डेढ़ सौ दो सौ बनाए थे इसने, डेढ़ सौ दो सौ के आसपास एक मैच के अंदर, जो इसका लास्ट टेस्ट था फेयरवेल वाला, इसका फेयरवेल टी ट्वेंटी है, उसको देखते हैं किस तरह से साइन ऑफ करते हैं। जाकिर अली का तीन मैच में दस रन है, मेहदी का पाँच मैचेस में एक विकेट, अस्सी run with the bat with the ball value इस मैच में थोड़ी बड़ी बाउंड्रीज है तो एक वैल्यूबल एसेट हो सकता है। रिशाद का तीन मैच में पाँच विकेट है, एक बहुत ही सुलझा हुआ बॉलर जो बैटिंग भी कर लेता है। तानजीम हसन का दो में चार विकेट, पेस स्टम्प्स को टारगेट में रखता है ये। टस्किन का चार मैचेस में छः विकेट है, आमतौर पर एक विकेट इकोनॉमिकल स्पेल रहता है, लास्ट गेम में दो विकेट निकाल गया, इसके लिए प्लस फैक्टर था। मुस्ताफिजुर सोनी के ऊपर अच्छी बॉलिंग करा चुका है, आठ मैच में दस विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट तीन में पाँच, बॉलिंग सेकंड पाँच में पाँच, हेड टू डे के अंदर बारह मैचेस में सात विकेट है। इस सीरीज़ में अच्छा काम किया है इस प्लेयर ने। एंड शोरफुल का दो मैचेस में ज़ीरो, ये छोटा मेहदी हसन है, तो देखो ये भी आ सकता है। राकिबुल हसन इस गेम में लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, तानजीद हसन को ओपन कराया जा सकता है इंस्टेड ऑफ इमोन। मेरे हिसाब से तानजीद आइडियल स्टार्ट करना चाहिए था। तो देखो मेहदी ने पिछले गेम में पहला, सातवां, तेरहवां डाला, टस्किन का दूसरा, चौथा, बारहवां, सत्रहवां, और <clears throat> Tanzim Hasan Shakib तीसरा, पांचवा, सोलहवां, उन्नीसवां, फिस्का छठवां, ग्यारहवां, चौदहवां, अठारहवां, रिशाद का आठवां, दसवां, पंद्रहवां, बीसवां, महमूदुल्लाह का नौवां ओवर था एक। ये मैचअप है। अभिषेक वर्सेस मेहदी, दो गेंद छः रन एक इनिंग्स में एक बार आउट किया है। संजू सैमसन वर्सेस मेहदी पाँच गेंद नौ रन दो इनिंग्स में एक, टस्किन ने इसको चार बॉल में एक रन दे के दो इनिंग्स में एक बार आउट किया है। यहाँ पर एक छोटा सा करेक्शन है, मेहदी के सामने अभिषेक ने छः बॉल खेली है, दो आई मीन दो बॉल खेली है, छः रन बनाए और एक भी बार आउट नहीं हुआ। यह आउट हुआ है तानजीम हसन शाकिब के सामने, जहाँ पर इसने आठ बॉल आठ रन बनाए थे छः गेंदों के अंदर और एक इनिंग्स में एक बार आउट था। आपने लास्ट मैच में देखा होगा जिस तरह से बोल्ड किया था, ऑफ स्टंप उखड़ा और गोल गोल रोल करते हुए गया था। तो ये आपको ध्यान रखना, मेहदी ने इसको आउट नहीं किया अभी तक, इसको तानजीम हसन शाकिब ने आउट किया। डिजाइनर की तरफ से मिस्टेक हुई है इसको इनपुट करने में। सूर्या वर्सेस तानजिम पाँच गेंद सात रन, ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में किया था। फिज ने इसको उन्नीस बॉल में छत्तीस रन देके छः पारियों में तीन बार आउट किया है। ये दिक्कत इनको पैदा कर रहे हैं जो मुस्ताफिजुर है, तो देखने लायक होगा किस तरह से प्लेयर इस मैच के अंदर खेलता है मुस्ताफिजुर को, क्योंकि दो मैचेस इस सीरीज़ में हुए हैं, दोनों मैचेस में फिज ने आउट किया, एक स्क्वायर लेग की तरफ आउट किया और लास्ट गेम में तो आपको पता ही है मिड ऑफ की तरफ आउट किया था, covers mid off. Nitish Kumar Reddy versus Fizz बारह बॉल चौदह रन, दिक्कत आती है इनको भी। हार्दिक वर्सेस फिज चालीस गेंद बासठ रन, दस इनिंग्स में तीन बार आउट किया। फिज मतलब मुस्ताफिजुर। रिंकू सिंह वर्सेस फिज तस्कीन, रियान पराग वर्सेस ये देख सकते हैं आप, पराग वर्सेस शाकिब नौ बॉल बीस रन दो इनिंग्स में दो बार आउट किया। जी हाँ, last year India A versus Bangladesh A का मैच हुआ था दो हज़ार तेईस में जुलाई महीने में, तब ये दोनों ने आमना सामना किया था, वहाँ पे भी इनको तानजीम हसन शाकिब ने आउट किया, लास्ट मैच भी उन्होंने इनको आउट किया था। तिलक वर्मा वर्सेस शाकिब, ये मैचअप रहा एक बार इनका। परवेज ईशान इमाम वर्सेस अर्शदीप सिंह, बीस बॉल अठारह रन तीन पारी में दो बार आउट किया है। लिटन दास वर्सेस हार्दिक पंड्या दस बॉल इक्कीस रन तीन इनिंग्स में दो। सुंदर ने इनको उनतीस बॉलों में तीस रन देके सात पारी में तीन बार आउट किया है। चक्रवर्ती ने लास्ट गेम में तो उनको पहली गेंद पे स्टंप गोल किया था इनका। नजमुल वर्सेस सुंदर पाँच गेंद दो रन दो इनिंग्स में दो बार आउट किया है। तो हृदय वर्सेस स्पिन बहुत बड़ा स्ट्रगल रहा है इस सीरीज़ में। महमूदुल्लाह कोई ऐसा मैचअप नहीं है जो पॉइंट आउट कर सके। एंड रिशाद वर्सेस वरुण चक्रवर्ती दिक्कत ही दिक्कत है। तो ये भाई साहब मैचअप्स। एक करोड़ रुपए की लीडर बोर्ड चल रही है, women's T twenty world cup में पार्टिसिपेट कर सकते हैं मास्टर इलेवन के ऊपर, और विजन उनके ऊपर भी आपको एंट्री फीस कम देखने को मिलती है, प्लस ये आलतू फालतू के खर्चे नहीं होते, G S T T D S वगैरह। साइन अप कर लेना, लिंक नीचे दिया हुआ, Refer Code Stats Guruji है। तो कॉमन कैप्टन के अंदर आपको सूर्या हार्दिक दिखेंगे, थोड़ा लग जाना तो आपके पास ऑप्शन है नीतीश कुमार रेड्डी का, रिशाद हुसैन, अभिषेक अर्शदीप को भी आप रोटेट कर सकते हैं। चलते हैं फैंटेसी टीम्स की तरफ। तो यहाँ पर आपको दिखेंगे लिटिन दास, संजू सैमसन। मैं भी संजू पे ही ट्रस्ट करूंगा। आप लिटिन दास को बैक कर सकते हैं, मना नहीं करूंगा, लास्ट गेम है, लप्पे मारने आएंगे, उनको फ़र्क पड़ेगा नहीं इस मैच से वैसे भी। सूर्या इंपॉर्टेंट यहाँ से, अभिषेक शर्मा को ले लीजिए, सेम वही टीम बनी यार, कट कॉपी पेस्ट। मेहदी हसन मिराज, रिशाद हुसैन जो हम बना रहे हैं पहले इस पूरे टूर्नामेंट के अंदर मैंने एक ही टीम बनाई है जो हर मैच में वही हो रही है। मुस्ताफिजुर बॉलिंग फर्स्ट में ले लीजिए, बॉलिंग सेकंड में शायद मैं ना लूँ, चक्रवर्ती यहाँ से इंपॉर्टेंट हो जाएगा।
मयंक यादव खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट। मेरा मानना है कि इस गेम में शायद हर्षित राणा को मौका दिया जा सकता है तो वो खेलेंगे, और बिश्नोई आ सकते हैं चक्रवर्ती के बदले, तो मैं उनको ले लूँगा। सीधी बात है, जो प्रॉपर बॉलर आता है टीम में उसको आप रखिए, क्योंकि बांग्लादेश टीम लप्पे मारने आ रही है, मूड में बिल्कुल भी नहीं है, फ्लो में नहीं है। तो ये मेरा अभी के लिए फ़िलहाल ऐसी बेस्ट टीम रहेगी, जिसमें मुस्ताफिजुर मैं बॉलिंग फर्स्ट में ले लूँगा, और अगर बांग्लादेश पहले बैटिंग करती है तो मैं महमूदुल्लाह को बैक करूँगा लास्ट गेम के लिए। इनका अंतिम मैच होगा मोस्टली, मोस्टली नहीं अंतिम ही है मेरे बाप। कैप्टनसी में हार्दिक और Nitish Kumar Reddy, and all the best for this game. मिलता हूँ आपसे मैं, तब तक ले जय हिंद। अभी कह रहा हूँ स्मॉल लीग मत खेलिए इस मैच में, बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी आपको। तब तक ले जय हिंद, क्योंकि हमने तीन मैचेस इस सीरीज़ में खेले हैं, दो तो अपने प्रॉफिटेबल गया है, तो फिर क्यों एक मैच खेल के फालतू में अपने पैसे डुबाना जिसमें इतने सारे एक्सपेरिमेंट होंगे कि जो प्लेयर है उनको खुद को नहीं पता क्या एक्सपेरिमेंट होने वाले हैं इस मैच में। जय हिंद, सी सून, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता है अगली सीरीज़ के अंदर, जो कि इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड की टेस्ट सीरीज़।